हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम रत्नेश रंजन है और Pani Piyo Zindagi Jio चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो, दोस्तों, Kangen machine installation का ये सेकंड वीडियो है। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप उसको जरूर देखें क्योंकि ये वीडियो कंटिन्यूएशन में है। तो आप फर्स्ट वीडियो देखिए, उसके बाद ये सेकंड वीडियो देखिए और आप अपने मशीन को काफ़ी अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं। तो चलिए इस सेकंड पार्ट को शुरू करते हैं।
तो अगला क्वेश्चन पॉइंट हम देखेंगे, that is protective sheet panel. जब आपको मशीन रिसीव होती है, right, so you will see this protective sheet panel on the machine, right. Many customers is not removing this protective sheet panel. It's properly given instruction also to please remove. यहाँ पे जो प्लीज रिमूव का इंस्ट्रक्शन दिया गया, प्लीज इसको निकाल दीजिए। अगर आपने नहीं निकाला तो अंदर के जो पार्ट्स है उसमें डैमेज हो जाता है। अभी जो प्रोटेक्टिव शीट पैनल दी गई है, why it's given? Because during now machine is coming from Japan. Japan से जब प्रोडक्ट इंडिया में ट्रांजिट होता है तो ट्रांजिट में कुछ टेम्परेचर का इफेक्ट ना हो सके या कुछ कुछ स्क्रैचेस का इफेक्ट ना हो सके, इसके लिए आपको ये प्रोटेक्टिव शीट पैनल प्रोडक्ट में दिया गया रहता है। लेकिन जब आप मशीन यूज करते हैं, ऑपरेट करते हैं, तो अंदर के जो पार्ट्स रहेंगे जैसे कि कंट्रोल पैनल, वो ओवर हीटिंग हो जाएगा, कंट्रोल कूलिंग नहीं हो पाएगा because of this protective sheet panel. So make sure to remove this protective sheet panel to avoid damage in the machine. अगर ये मशीन हमें कई बार हमें मशीन ऐसे सर्विसिंग के लिए रिसीव होते हैं तो हम ऑब्जर्व करते हैं जो प्रोटेक्ट जो पैनल है, प्रोटेक्टिव शीट दी गई है वो निकाला नहीं है, तो इसके वजह से वो कंट्रोल शीट पैनल जो अंदर है बटन से उसमें प्रॉब्लम आ जाते हैं। तो मेक श्योर कि आप ये इसको निकाल दीजिए। अगला आप देख सकते हैं यहाँ पे please do not hold the machine by holding flexible hose. तो फ्लेक्सिबल होज जो ऊपर दिया गया उसमें उसको आप पक, ऊपर से पकड़िए मत, ताकि ये डायरेक्टली प्लेट्स को कनेक्ट किया गया। If you are holding flexible, that means you are holding platinum plates, not for the machine. तो ऊपर वाले फ्लेक्सिबल होज से मत पकड़ लीजिए क्योंकि वो डायरेक्टली प्लैटिनम प्लेट्स को कनेक्ट किए गए। राइट पोजीशन आप देख सकते हैं यहाँ पे, प्रॉपरली उसको हैंडल कीजिए। नेक्स्ट है, कई बार आपको मशीन में नोटिस क्लीनिंग का मैसेज आता है। So what is this notice cleaning? That means you have to flow the water, not you have to do the e-cleaning. Notice cleaning का मैसेज अगर डिस्प्ले में आता है तो डोंट, मतलब आप ई क्लीनिंग मत कीजिए, just flow the water. After flowing the water you will get clean message in the display. Notice cleaning के बाद जब आप पानी सप्लाई करेंगे आपको क्लीन मैसेज डिस्प्ले में आएगा with the arrow mark. Then cleaning will complete within 30 second और ऑटोमेटिकली मशीन आ जाएगी Kangen Water मोड पे। तो नोटिस क्लीनिंग का मैसेज आता है तब सिर्फ फ्लो वाटर कीजिए, then it will go to the cleaning.
फिल्टर में आपको छोटे छोटे रबर वॉशर दिए गए। Make sure this rubber washer should be there with the filter. जब भी आप ई क्लीनिंग कर रहे हैं या फिर फिल्टर चेंज कर रहे हैं तो ये रबर वॉशर रहने चाहिए, नहीं तो पानी लीकेज हो सकता है। नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले तो this is not an enhancer tank lock. जो ऊपर इनहेंसर टैंक के ऊपर लगे वो क्या है, ग्लाइसोफॉस्फोरिक एसिड कैल्शियम। तो इसमें आप वो कैल्शियम ऐड कर सकते हैं, जैसे हमने पहले देखा आयोनाइजेशन बूस्टिंग के लिए आपको ग्लाइसोफॉस्फोरिक एसिड कैल्शियम ऐड कर सकते हैं। So it's not the enhancer tank lock. अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं, जब भी आप मशीन किसी दूसरे प्लेस में ट्रांसफर करें या फिर मशीन आप बेंगलोर सर्विस में भेज रहे हैं, तो मेक श्योर जो मशीन के अंदर जो टैंक लगा है वो एम्प्टी रहना चाहिए। सपोज टैंक में लिक्विड रहेगा और अपने मशीन दूसरे प्लेस में लेके जा रहे, तो क्या होगा, जो टैंक में जो लिक्विड है वो मशीन के अंदर स्पिल हो सकता है, जो कि पावर सप्लाई में भी चला जाएगा, डिस्प्ले, कंट्रोल पैनल, ये सभी प्लेस में स्पिल हो जाएगा। तो इसके वजह से क्या होगा, अंदर के जो इंटरनल पार्ट्स है वो डैमेज हो पाएँगे और मशीन ऑन नहीं हो पाएगी। सो मेक श्योर जब भी आप मशीन दूसरे प्लेस में ट्रांसफर कर रहे हैं, इसको एम्प्टी रख दीजिए या फिर इसको निकाल दीजिए। अगर इनहेंसर थ्रू के डैमेज होता है, जब हमें मशीन यहाँ पे रिपेयरिंग के लिए मिलते हैं तो अब हमें पता चलता है कि मशीन कैसे खराब हो चुकी है। अगर इनहेंसर थ्रू के डैमेज हो गई तो जो कि अंदर के जो पार्ट्स है वो रिप्लेसमेंट के लिए आपको चार्जेस पे करने पड़ेंगे। सो मेक श्योर अगर मशीन वारंटी भी रहेगी तो ये कंसिडर नहीं किया जाएगा। आप इनहेंसर के थ्रू मशीन दूसरे प्लेस में कैरी मत कीजिए। Next, do not remove the bottom hoses. अभी मशीन के नीचे दो होजेस दिए गए, फर्स्ट है व्हाइट होज और ग्रे होज। व्हाइट होज जैसे कि इनलेट है, grey hose is a outlet, you will get acidic water from this hose. So इसको इंटरचेंज मत कीजिए। अगर ये इंटरचेंज हो गए तो क्या होगा, पानी रॉन्ग डायरेक्शन से मशीन के अंदर पास होगा और आयोनाइजेशन प्रोसेस भी प्रॉपरली नहीं हो पाएगा। So make sure do not change this in hoses. Next example आप देख सकते हैं, कई बार अगर आप पानी लेते हैं बॉटल या कंटेनर में तो आप ऊपर वाला फ्लेक्सिबल होज उसमें कंटेनर में डुबा के रखते हैं। If it is the container is empty, अगर कंटेनर खाली रहेगा तो उसमें डुबा के रखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। But suppose you are washing some food material, that is for example rice, अगर राइस आप Kangen Water से वॉश कर रहे हैं तो उसका जो पाइप है फ्लेक्सिबल उसको डुबा के मत रखिए। क्या होगा, जैसे अगर आपने पानी बंद किया लेकिन स्टिल जो ऊपर वाला पाइप है कंटेनर में डुबा के रखेगा, तो due to the gravity force reverse पानी जाएगा। अभी राइस जो मटेरियल है वो भी पाइप के थ्रू मतलब प्लेटिनम प्लेट्स में भी ब्लॉक हो सकते हैं। प्लेटिनम प्लेट्स में अगर ब्लॉक हो गए तो ओपन करके क्लीन कर सकते हैं। ऊपर वाला जो पाइप है फ्लेक्सिबल होज, अगर ये फ्लेक्सिबल होज में ब्लॉकेज हो गए तो इसको क्लीनिंग करना बहुत डिफिकल्ट है। अगर आप डीप क्लीनिंग करेंगे तो क्लीन नहीं हो पाएगा। Finally we have to replace this pipe.
तो ये पाइप आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, जिसकी कॉस्टिंग है सिक्स थाउजेंड रुपीज। तो छह हजार का ये ऊपर वाला पाइप है, अगर इस तरह डैमेज हो गया तो आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। मशीन का जो ग्रे होज है it should be parallel with the machine. ऐसे पोजीशन पे अगर ग्रे होज रहेगा तो क्या होगा, प्रॉपरली मतलब आपको फ्लो लेवल मेंटेन नहीं कर पाएगी, पीएच और ओआरपी में भी दिक्कत आ सकती है। So it should be parallel with the machine. तो ये पैरेलल रखिए मशीन के लेवल पे। Do not try to change the original plug. अभी जो मशीन का प्लग आप देख सकते हैं, इट्स अ जीबीआर प्लग, मतलब इंटरनेशनल प्लग है, स्क्वायर टाइप प्लिन आते हैं उसमें। एज पर आवर इंडियन के जो मतलब जो स्विच बोर्ड रहते हैं वो राउंड टाइप के, तो राउंड टाइप के बोर्ड में कनेक्ट नहीं हो पाता है। तो आपको पावर कॉर्ड कट करने की जरूरत नहीं है। मार्केट में आपको अडेप्टर्स मिलते हैं अवेलेबल, जो कि यूनिवर्सल अडेप्टर है, वो आप कनेक्ट कर सकते हैं, इसके थ्रू आप वो मशीन कनेक्ट कर सकते हैं। इनकेस अगर आपने पावर कॉर्ड कट किया तो वारंटी टर्मिनेट होती है, क्योंकि अंदर अगर जो भी मशीन के अंदर कुछ भी पावर प्रॉब्लम आ गया रिप्लेसिंग के टाइम पे, वो चार्जेबल बेसिस में रहेगा, क्योंकि पावर कॉर्ड ओरिजिनल मत कट इस कट करने की वजह से। So make sure to not cut this original plug. CPU आपको जो प्रोडक्ट के साथ दिया गया है, it's for only to use when you are cleaning the machine. CPU का यूज आपको क्लीनिंग के लिए करना है, इसके थ्रू आप पानी मत पीजिए, बिकॉज जो मशीन का जो स्पेयर पार्ट है, जो filter, high grade filter, it's a certified filter, तो सीपीयू के थ्रू ही आप मतलब पानी पीजिए। It's with advisable only with the filter. Now we are going to see some of the example pre filter setup. तो यहाँ पे हम देखेंगे कुछ प्रे फिल्टर का जो सेटअप है जो इंडिया में किया गया, तो उसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो सबसे पहले तो आप एग्जाम्पल देखिए जो कि आरओ के साथ है, आरओ इंस्टॉल किया गया है, प्लस बूस्टर पंप है और बीच में एक सोलेनॉइड वॉल है, प्रेशर कंट्रोलर वॉल। अभी ये मशीन हैंग की गई है। We can hang the machine H D five zero, J R four और प्लैटिनम। के एट सुपर आप हैंग नहीं कर सकते, सिर्फ आपको H D R four, H D five zero और प्लैटिनम में तीन मॉडल में आपको हैंगिंग का ऑप्शन दिया गया। अभी ये मशीन हैंग की गई है। सबसे पहले तो आप देखिए मशीन का जो अभी इंस्टॉलेशन रॉन्ग है, मतलब 80% करेंगे, 20% इसमें रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? सबसे पहले तो आप देखिए ग्रे होज मशीन से पैरेलल नहीं है। सेकंड, मशीन हैंग की गई है लेकिन कुछ फ्लैट सरफेस नहीं है। अब यहाँ पे क्या होगा, जो ग्रे होज आप पैरेलल रख सकते हैं, आपको बॉक्स के अंदर एक सेकेंडरी स्टैंड दिया गया है और एक सक्शन कैप, वो इजीली वॉल पे चिपक सकते हैं, तो आप वो यूज कर सकते हैं, तो पाइप पैरेलल रह पाएगा। दूसरा, आप मशीन हैंग कर सकते हैं लेकिन उसको कुछ स्टैंड का सपोर्ट भी दीजिए, आपको पता भी नहीं चलेगा वो स्क्रू जो लगे वो लूज कब होंगे। अगर मशीन गिर गई तो ऊपर वाले फ्लेक्सिबल के साइड में अगर गिर गई तो ऊपर वाला flexible pipe direct platinum plates को कनेक्ट है, अगर वो डैमेज हो गया तो अंदर एक कनेक्टर रहता है। If suppose that get damage, whole platinum chamber need to replace. वो कनेक्टर सिर्फ रिप्लेस नहीं हो पाएगा, प्लैटिनम प्लेट्स रिप्लेस करनी पड़ेगी। तो ये फिजिकल डैमेज में आएगा। सो मेक श्योर जब आप प्रोडक्ट हैंग कर रहे हैं उसको कुछ स्टैंड सपोर्ट दीजिए। अगला एग्जाम्पल भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे मशीन इंस्टॉल की गई है, प्रॉपरली इंस्टॉलेशन है, लेकिन कुछ तो सपोर्ट रहना चाहिए मशीन के नीचे ताकि मशीन गिर ना सके। यहाँ पे भी कुछ एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, केट प्रॉपरली इंस्टॉल किए गए विद प्रॉपर स्टैंड लेवल। अगले कुछ एग्जाम्पल आप देखिए यहाँ पे, जो कि अच्छे एग्जाम्पल है। यहाँ पे लास्ट एग्जाम्पल आप देख सकते हैं जहाँ पे मिनरल कैटरेज यूज किया गया है, बिकॉज ऑफ अगर पानी का पीएच कम रहेगा, टीडीएस कम रहेगा, तो उसके टाइम पे पीएच को इनहेंस कर पाएगा। So this are the good example of the pre-filter system. This you can see the local filter companies in India, their contact details and website details. So you can contact them, so they will guide you which type of pre-filter system is required as per your water source quality. Now to get best Kangen water, आपको अगर best Kangen water चाहिए तो सबसे पहले तो आप न्यूट्रल पीएच विद मिनरल्स पानी सप्लाई कीजिए मशीन में, तभी आपको मशीन अच्छे से Kangen Water दे पाएगी। टीडीएस आप मेंटेन कीजिए 100 से 150 रेंज तक। Check hardness of the water, hardness level check करने के लिए आपको पानी वाटर टेस्ट लेबोरेटरी में ही देना पड़ेगा, वहीं पे आपको प्रॉपर रिजल्ट उसमें देखने को मिलेगा। इंस्टॉल प्रे फिल्टर सिस्टम, जैसे कि हमने अभी प्रे फिल्ट्रेशन सिस्टम देखे अलग-अलग टाइप्स के, तो आप pre filter system as per India में मैंडेटरी आप यूज कीजिए। Check the water flow level, जब ज़्यादा फ्लो रहेगा तो आपको पानी फ्लो कम करना पड़ेगा, कम फ्लो रहेगा तो आपको पानी फ्लो इंक्रीज करना पड़ेगा। मेक श्योर डिस्प्ले में एरो मार्क आनी चाहिए, तभी आयोनाइजेशन प्रोसेस मशीन कर पाएगी। जब भी पानी का फ्लो कम रहता है एडवाइजेबल है, या तो फिर आप 150 जीपीडी का बूस्टर पंप यूज कीजिए, या तो फिर 300 जीपीडी का बूस्टर पंप यूज कर सकते हैं। अभी जब 300 जीपीडी का बूस्टर पंप आप यूज करेंगे तो इसमें क्या है, आपको एक छोटा सा कंट्रोलर लगाना पड़ेगा, क्योंकि 300 जीपीडी में पानी फ्लो ज्यादा रहेगा, तो उस टाइम पे वो पानी जब 2.5 पीएच और 11.5 पीएच आप लेंगे मशीन से तो पानी फ्लो आपको कम करना पड़ता है, तो उस टाइम पे आपको एक कंट्रोलर की जरूरत पड़ सकती है। और लास्ट है इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी जहाँ पे वोल्टेज फ्लक्चुएशन एरिया है वहाँ पे आप स्टेबलाइजर या फिर सर्ज प्रोटेक्टर यूज कीजिए। अभी इंपॉर्टेंट पॉइंट हम देखेंगे जो बेस्ट Kangen Water के लिए, जो है मशीन की प्लेट साइज।
It's a main engine of the product. अभी जो प्लेट साइज आप देख रहे हैं मार्केट, अभी हम देखेंगे अलग-अलग टाइप जो मार्केट्स में अवेलेबल प्लेट्स है और हमारे मशीन में किस तरह के प्लेट्स यूज की गई है, because this is the main engine of the machine. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट में आपको अलग-अलग टाइप के प्लेट्स मटेरियल देखने को मिलेंगे, जैसे कि one of the example solid, second nap, feet, mesh type. This types of materials is available in the market, but in our machine plates use that is solid plates. अभी सॉलिड प्लेट्स यूज किए गए हमारे मशीन के अंदर, बिकॉज सॉलिड प्लेट्स के जो मतलब लॉन्गिटिव उसकी क्षमता, इसको स्ट्रॉन्गेटिविटी वो ज्यादा है उसमें, मतलब उसकी लाइफ स्पैन ज्यादा है, इसके लिए सॉलिड प्लेट्स यूज किए गए हमारे प्रोडक्ट में। तो यहाँ पे हम देखेंगे कुछ कंपनीज के प्लेट साइज और हमारे मशीन की प्लेट साइज। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ एक्स वाई जेड मतलब अदर्स कंपनी की जो प्रोडक्ट की प्लेट साइज आप देख सकते हैं। अभी जो राउंड सर्कल में दिख रहे हो वो हमारे मशीन की प्लेट साइज है। यहाँ पे आप कुछ एग्जांपल देख सकते हैं जो कि एक ही सरफेस में वो प्लेट्स यूज की गई है। इलेक्ट्रोलाइजिंग एरिया आप देख सकते हैं उसका कितना प्लेट्स का है। यहाँ पे भी आप कुछ एग्जांपल देख सकते हैं। कई प्लेट्स में क्या रहता, मशीन में क्या रहता है, आयोनाइजर में वहाँ पे क्लीनिंग प्रोसेस नहीं रहते, so due to over calcification वो प्लेट्स खराब हो चुकी है। दूसरा एग्जांपल भी देख सकते हैं जहाँ पे ओवर हीटिंग की वजह से वो प्लेट्स खराब हो चुकी है। तो हमारे मशीन में वो एडवांटेज है, जब भी मशीन ओवर हीटिंग होती है आपको हीट प्रोटेक्शन का इंडिकेशन आएगा, आपको मशीन बंद करनी। तो उसमें बेस्ट पावर सप्लाई भी मशीन में यूज किया गया है। Here also some of example you can see. This is our machine plates. यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लैटिनम मशीन की plate size and power supply. यहाँ पे आप देख सकते हैं internal structure of our machine. तो यहाँ पे आप एक मॉडल देखिए जिसमें 100% में 25 एरियाज में 25% एरिया में मतलब जो पार्ट्स इंस्टॉल किए गए, बाकी सब टोटली एम्प्टी है। और हमारे प्रोडक्ट्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे one more example also you can see here. तो यहाँ पे मैंने जो आपको बोला था connector, so this connector can be get damage. So जो कनेक्टर अंदर का डैमेज हो गया तो टोटल प्लैटिनम होल से चेंज करनी पड़ती है। सो मेक श्योर आप ऊपर जब मतलब मशीन दूसरे प्लेस में कैरी कर रहे हैं तो ऊपर कुछ थर्मोकोल लेवल सरफेस रहना चाहिए ताकि ऊपर से कुछ डैमेज ना हो सके प्लेट्स।
यहाँ पे मोर इंफॉर्मेशन देख सकते हैं जो कि प्लेट्स के और पावर सप्लाई। प्लेट साइज है टोटल 130 बाई 75 एम एम, जो अगर इंचेस में देखेंगे तो 7 inch by 4.75। Total electrolysing area is used 456 centimetre square. Power supply भी देख सकते हैं, it's one of the best power supply use. It's S M P S with post switch transformer power supply, जो कि हीट सिंक्स को ऑब्जर्व करता है। So best part has been used in our product. Next हम देखेंगे how to know whether your machine getting calcification problem. So ideally when you supply water to the machine, जब आप मशीन को पानी सप्लाई करते हैं तो यहाँ पे टोटल दो होजेस दिए गए। Just one minute. Okay, so ideally when you supply water to the machine from upper flexible hose you will get 70% water और सेकेंडरी होज से आपको मिलेगा 30% वाटर। लेकिन ये रेशियो अगर सपोज चेंज हो गया, सपोज आपको Kangen Water से भी मिल रहा है fifty, fifty percent and grey hose से भी मिल रहा है आपको 50%। सो दैट मीन्स जो Alkaline नेगेटिव सरफेस है उसमें कैल्शियम जमना स्टार्ट हो चुका है। तो इस केस में आपको ई क्लीनिंग प्रोसीजर करनी है, तभी वो प्लेट्स क्लियर हो पाएँगे, जो कैल्सिफिकेशन प्लेट से निकल जाएगा। अगर आपने ई क्लीनिंग नहीं की then what will happen, the ratio will totally interchange. From upper flexible you will get 30% water and secondary hose will get 70%. तो यहाँ पे ऊपर वाले ओर से 30% मिलेगा, सेकेंडरी ओर से आपको वाटर आउटपुट मिलेगा 70%। तो इसका मतलब है ज्यादा कैल्सिफिकेशन प्लेट्स में जम चुका है। तो इस केस में अगर आप ई क्लीनिंग करेंगे तो टोटली वो क्लियर नहीं हो पाएगा, आपको करनी पड़ेगी यहाँ पे डीप क्लीनिंग प्रोसीजर। अगर आपने डीप क्लीनिंग प्रोसीजर भी नहीं की तो क्या होगा, ऊपर वाले होज से टोटली पानी आना बंद हो जाएगा, सिर्फ पानी पास होगा ग्रे होज से। दैट मीन्स पानी प्लेट्स में पास नहीं हो पाएगा। जैसे कि हमने जो कैल्सिफिकेशन का इमेज देखा उसमें आप देख सकते हैं कितना कैल्सिफिकेशन, तो मशीन ये पोजीशन पे आ सकती है अगर ओवर कैल्सिफिकेशन प्लेटिनम प्लेट्स में जम गया तो। तो मेक श्योर एक पोजीशन पे आप डीप क्लीनिंग कीजिए ताकि ये पोजीशन केस में आपकी मशीन आना पाए। So this is the calcification accumulates problem. When next we are advising to run the beauty water every day 2 to 3 minute twice in a day. मतलब आपको ब्यूटी वाटर चलाना पड़ता है दिन में दो बार, जो कि first use of the morning and evening once. तो आपको ये ब्यूटी वाटर क्यों चलाना है?
कंटिन्यूसली आप अगर आप Kangen Water ले रहे हैं तो क्या होगा, Alkaline जो नेगेटिव सरफेस है उसमें कैल्शियम जमना स्टार्ट हो जाएगा और जो नेगेटिव पॉजिटिव सरफेस है उसमें कैल्शियम नहीं जमेगा, जो कि व्हाइट पार्टिकल जो स्केलिंग है उसमें नहीं जमेगी। तो इसके लिए आपको रिवर्स वोल्टेज देना है, मतलब जो पोलैरिटी चेंज हो जाएगी। तो ब्यूटी वाटर ऊपर वाले उससे आएगा, सेकेंडरी उससे आएगा Kangen Water. तो इस टाइम पे जो भी जितना भी कैल्शियम प्लेट्स में नेगेटिव सरफेस में जमा था वो रिवर्स वोल्टेज देने की वजह से वो टोटली कैल्शियम प्लेट्स में से क्लियर हो पाएगा। इसके लिए आपको फर्स्ट यूज जब आप मॉर्निंग यूज करते हैं तो आप सबसे पहले ब्यूटी वाटर चला दीजिए दो तीन मिनट के लिए, और जब आप मशीन बंद करते हैं उस टाइम पे भी आप दो तीन मिनट के लिए ब्यूटी वाटर चला दीजिए, तभी कैल्सिफिकेशन प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगी। इसके अलावा आपको ई क्लीनिंग प्रोसीजर करनी पड़ती है।
फ्रेंड्स, ई क्लीनिंग की वीडियो हमने अपलोड कर दी है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप इसे पूरा ज़रूर देखें। And thanks for watching the videos.